scholarship फॉर्म से संबंधित दो बड़ी अपडेट सामने आ रही है। अगर आपने भी छात्रवृत्ति का फॉर्म भरवा रखा है तो ये वीडियो आपके लिए है। छात्रवृत्ति के फॉर्म में अब तक क्या था कि स्टूडेंटों को हर माह कॉलेज जाकर बायोमेट्रिक देना होता था। इससे स्टूडेंटों को काफ़ी परेशानी होती थी, तो डिपार्टमेंट में इसमें बदलाव करने का सोचा है। अब आपको साल में एक बार ये बायोमेट्रिक लगाना होगा और ये बार बार बायोमेट्रिक की वजह से स्टूडेंटों के जो स्कॉलरशिप फॉर्म है वो बार बार बैक आते थे, यानी ऑब्जेक्शन करके और उसको सेंड बैक किया जाता था, जिससे स्टूडेंट कॉलेज तो जाते थे लेकिन उन्हें पता ही नहीं रहता था कि हमारा ऑब्जेक्शन आ रखा है और उन्हें स्कॉलरशिप में देरी होती थी और हो भी रही है, दो दो तीन तीन सालों की स्कॉलरशिप स्टूडेंटों की पेंडिंग चल रही है। तो अब इसमें बदलाव हो जाएगा, साल में एक बार ही स्टूडेंटों को स्कॉलरशिप फॉर्म में बायोमेट्रिक देना होगा और उसके बाद उन्हें स्कॉलरशिप मिल जाएगी। तो ये बड़ी अपडेट आ रही है, खुशखबरी आप कह सकते हो। दूसरी अपडेट आ रही है कि छात्रवृत्ति के फॉर्म में जिन लोगों के फॉर्म अप्रूव हो चुके हैं उनकी पहली किस्त या फिर स्कॉलरशिप जारी की जा रही है। तो आप अपना अकाउंट चेक करवाइए, आपके खाते में स्कॉलरशिप जमा हो चुकी होगी। बहुत सारे स्टूडेंटों को मिल चुकी है और जिनके फॉर्म पेंडिंग है, बार बार सेंड बैक आ रहे हैं, बायोमेट्रिक की कमी है या फिर किसी डॉक्यूमेंट की कमी है, तो उनको फटाफट अपने ऑब्जेक्शन क्लियर करवा लेने चाहिए, क्योंकि बहुत ही जल्द अब सबको स्कॉलरशिप मिलने वाली है। पिछले सालों की जो स्कॉलरशिप बकाया है उनके लिए भी बड़ी खुशखबरी है, उनको भी बहुत ही जल्द स्कॉलरशिप मिल जाएगी, क्योंकि बजट लागू हो चुका है और इस बार जो बजट आया है उस हिसाब से सबको स्कॉलरशिप मिल जानी चाहिए। इसी के साथ खास बात यह भी है, अगर आपने अपना खुद का बैंक अकाउंट स्कॉलरशिप के फॉर्म में यानी जन आधार कार्ड में अपडेट नहीं कर रखा तो हो सकता है आपको स्कॉलरशिप से वंचित कर दिया जाए। जैसा हर बार होता है, स्टूडेंट की माता के खाते में स्कॉलरशिप का पैसा जमा हो जाता है, तो अब वैसा नहीं होगा। अब अगर खुद का अकाउंट होगा तो ही उसे पैसे मिलेंगे और वही अकाउंट आपको जन आधार कार्ड में अपडेट करना होगा। और अब आपको स्कॉलरशिप के फॉर्म में अकाउंट अपडेट करने का अलग से ऑप्शन देखने को मिलता है। ये सब ई मित्र धारक जानते हैं और जहाँ से आपने फॉर्म भरवाया है वो सब समझदार है। आई होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, ये अपडेट पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले सभी वीडियो नई नई अपडेट आप सबसे पहले जान सके। इसके अलावा अगर आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव है, आप कुछ भी जानना चाहते हैं तो बेझिझक कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नई अपडेट के साथ।